कि ही गाइज वेलकम वेलकम बैक टू माइच चानल मैं हुशुती मिश्रा और आपको स्वागत करती हूं आपकी अपने चानल पर जैसे कि गाइज शीट मास्क जो की ट्रेंड में हैं लेकिन ओली स्किन वाले जब भी शीट मास्क यूज करते हैं तो उनको पिंपल रेक ने ग शेर कर देते हैं जो ओली एक्ने प्रोन स्किन के लिए बनाया गया है और यह है गार्निय का नियूली लॉच्ट यह है गानियस के नाशल कब राइट कंपलीट क्लियर अप एंटी पिंपल मास्क हेल्प रेद्यूस पिंपल्स सालिक लिक एसड नाय सेनिमाइड और वाइट करने में मदद करता है और वाइटेमिन सी है जो के स्किन को ब्राइटन करने में मदद करता है यह 15 मिनेट का शीट मास्क आता है 99 रूपीस का और गाईज यह इसली अवलेबल है आपको एमेजॉन पे और नायका में बाकी मैं इस प्रोट को टैक कर दोंगी अगर आप प्राइब में मिल जाएगी आप पॉस करके चेक कर सकते हो बाकी यह पैरेबिन फ्री है कोई हाश के मिकल इतना कोई नहीं है इसमें सैलिकलिक एसेड है नाय सेनिमाइट है और इसमें एमोनियम पॉली क्राइबल मिन्थाइल है टॉरेट अस्कॉर्बल ग्लुकोसाइड है तो गाइज यह जो शीट मास्क है यह कहती है कि यह वेगन फॉर्मला है बायो डिक्रेडबल है शीट मास्क जो की इन्फ्यूजड है एक बॉटल सिरम के साथ तीन चीजों का फायदा मिल सकता है जैसे कि सालिकलिक ऐसे नाय सेनिमाइट एंड वाइटमिन सी यह यूनीक का यह का प्रोडेक्ट है जो कि पिंपल के लिए वक करता है अब हफते में दो बार यूज कर सकते हैं बेस्ट रिजल्ट के लिए इसकिन इस हाइडरेटेड पिंपल रेड यूज इसको यूज करने का जो तरीका है फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद आप शीट मास्को ल में गैस इस शीट मास्कों मैंने यूज किया है जैसे यूजली जो मैं शीट मास्क करेंटो मुझे नियूज bearings कर में आ जा जातें लेकिन इसने exemption को रिडलेट Shy लेकिन उसके बावजूत मेरी स्किन में पिंपल एकने नहीं आएं लेकिन यह आप पे डिपेंड करते हैं कि आपकी इस कितनी जादा है वी ओली स्किन है तो मैं फिर भी कहूंगे कि आप शीट मास्क बहुत सोच समझ के उसकर हो लेकिन नॉर्मल ओली स्किन है आप इसको चाय कर सकते हो गर आपका मन है शीट मास्क यूज़ करने का लेकिन इसका जो सेरम है बहुत लाइट है वाटर बेज है बहुत थिक वाला सेरम इस शीट मास्क में नहीं डाला गया है जो स्किन को ओली स्टिकी बना दे मुझे ये प्रोड़िट बहुत अच्छा लगा यूनीक फॉर्मला लगा मैं हाइली रिक्मेंट करूंगी उनको जिनको शीट मास्क ट्राय करना है वाली स्किन वाले डेफिनली ट्राय कर सकते हैं ड्राय स्किन वाले आपके लिए और भी अदर गानियर के शीट मास्क अवलेबल है आप इसको स्किप करके आप उसको ट्राय कर सकते हो और बाकी गाईज जो शी करूंगी आप ट्राइब कर सकते हैं और बाकी इद्दम से आप कहें कि इसमें पिंपल एकने पर क्या वग करता है तो अगर पिंपल एकने आपके हैं तो यह उतना कोई वैनिश करने में मदद नहीं करेगा इद्दम से कोई इंस्टेंट रिजल्ट नहीं देगा और शीट मास प्रॉब्लम के वज़े से एकने हो रहे हैं वो कंट्रोल हो जाएंगे और एस्ट्रिजन बहुत अच्छे से वग करता है आपके पिंपल एकने पर तो उसको लगा सकते हैं बाकी इसको आप कभी रिफ्रेश्मेंट के लिए स्किन में यूज कर सकते हैं अगर कहीं आना जान करना शेयर करना और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना सो गाई शोली मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रॉट के साथ तब तक रखें आप अपना अपने परिवार का ख्याल चेक कर बाई